Hello everyone, welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी का करंट अफेयर्स के हमारे एक न्यू लेक्चर में, जिसमें हम एशियन एलिफेंट्स के बारे में डिस्कशन करेंगे। अब ये कंटेक्स्ट में इसलिए है क्योंकि ऐसा रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Nilgiri बायोस्फीयर रिजर्व में एशियन एलिफेंट के हैबिटाट को खतरा उत्पन्न हो गया है। तो समझेंगे आखिर क्या है ये इशू और एशियन एलिफेंट के हैबिटाट क्यों लॉस हो रहे हैं। इसके अलावा हम डिस्कस करेंगे Nilgiri बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में, यहाँ से कौन-कौन सी नदियाँ निकलती हैं, कौन से यहाँ पर फ्लोरा हैं। उसके अलावा हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कुछ प्रोटेक्टेड एरियाज़ की जो Nilgiri बायोस्फीयर रिजर्व में आते हैं, और साथ में एशियन एलिफेंट के स्टेटस को भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। अब ये टॉपिक हमारे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2020 के प्रीलिम्स में भी एक क्वेश्चन पूछा गया था एलिफेंट से। अब यहाँ क्वेश्चन एकदम सिंपल है, आपको कुछ स्टेटमेंट दिए हैं और सही स्टेटमेंट आपको मार्क करना है। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर कह रहा है कि एलिफेंट ग्रुप की लीडर एक फीमेल होती है। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि इनका जो गेस्टेशन पीरियड है, मतलब गर्भावस्था, वो 22 माह की होती है। तीसरा स्टेटमेंट, ये केवल 40 वर्ष की एज तक ही बच्चे को जन्म दे सकती हैं। और फोर्थ स्टेटमेंट कह रहा है कि इनकी हाईएस्ट पॉपुलेशन केरला में पाई जाती है। तो जैसे जैसे हम डिस्कशन करेंगे आपको इन सभी के आंसर मिल जाएंगे। फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। ओके, तो चलिए डिस्कशन को शुरू करते हैं एक छोटी सी इंफॉर्मेशन के साथ। OnlyIAS के फाउंडेशन कोर्स स्टार्ट हो चुके हैं 2024 के लिए। ऐसे में कोई भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो इस बैच में एनरोल करना चाहते हो, आप यहाँ एनरोल कर सकते हैं। और मैं इसके फीचर्स बता देता हूँ आपको। यहाँ हम चार फेजेस में प्रिपरेशन कराते हैं। पहला फेज आपका बेसिक फाउंडेशन कोर्स होगा, जहाँ पर हम आपको एनसीईआरटी कवर कराएंगे, सीसेट कवर कराएंगे और साथ में आपके जो स्मॉल डाउट्स होंगे उन डाउट्स को भी हम लोग क्लियर कर देंगे। फेज टू में आपको एडवांस फाउंडेशन कोर्स कराया जाता है, जहां पर स्टैटिक पोर्शन के साथ साथ स्टैंडर्ड कंटेंट आपको दिया जाएगा और साथ में करंट अफेयर्स भी यहाँ इंक्लूड रहेगा। आपको बहुत सारे टेस्ट के माध्यम से यहाँ प्रिपरेशन कराई जाती है। करंट अफेयर्स के टेस्ट दिए जाएंगे प्री और मेंस के, साथ में स्टैटिक के आपको टेस्ट मिलेंगे। ओके, उसके बाद फेज थ्री में हम आपको एक्सक्लूसिवली प्रीलिम्स की तैयारी कराते हैं और फेज फोर में आपको मेंस की प्रिपरेशन कराई जाती है। कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो हम आपको upsc इंश्योरेंस की फैसिलिटी देते हैं, जिसके अंतर्गत आप यदि इस बैच में एनरोल करेंगे तो बैच को कंप्लीट करने के बाद भी आपका कोऑपरेशन हमेशा OnlyIAS के साथ रहेगा। आपको इन फ्यूचर जो भी हेल्प चाहिए होगी OnlyIAS की टीम आपके साथ रहेगी आपके सिलेक्शन तक। उसके अलावा हम आपको 21 बुक्स भी आपके घर पे भेजते हैं हार्ड कॉपी में, तो मटेरियल को लेकर भी आपको कोई परेशानी नहीं आती है। अगर इन केस आपको फिर से कोई क्वेरी हो इस कोर्स के बारे में, आप हमें कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर और आप हमें मेल भी ड्रॉप कर सकते हैं। चलिए वापस आते हैं एशियन एलिफेंट पर और समझते हैं कि आखिर ये कंटेक्स्ट है क्या।
देखिए बेसिकली एशियन एलिफेंट को इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है और इनके जो हैबिटाट हैं वो लगातार लॉस हो रहे हैं। इनका ऑप्टिमल हैबिटाट मतलब जहां ये अच्छे तरीके से रह सकते हैं वो लॉस हो रहे हैं। रीज़न क्या है और ये पाए कहाँ पर जाते हैं? तो सबसे पहली चीज़, आप वेस्टर्न घाट के बारे में तो जानते ही होंगे, है ना। भारत में ज्योग्राफी अगर आपने पढ़ी है तो इंडियन ज्योग्राफी में आपको पता होगा कि वेस्टर्न घाट का जो स्लोप है वो नॉर्थ से साउथ की तरफ है, एक ढाल बनाता है ये। लेकिन इसी ढाल में बीच में एक पालघाट रेंज भी आ जाती है, यहाँ पर पालघाट गैप, और ये गैप चूंकि एक समतल स्थान है, ठीक है, प्लेन एरिया है, और इसी प्लेन एरिया होने के कारण यहाँ पर ह्यूमन हैबिटेशन हो चुका है और साथ में यहाँ एग्रीकल्चर भी स्टार्ट हो चुका है। अब चूंकि ह्यूमन यहाँ बीच में आ रहे हैं, अब देखिए एलिफेंट यहाँ भी रहते हैं नॉर्थ साइड में और एलिफेंट साउथ साइड में भी रहते हैं और बीच में ह्यूमंस आ गए, तो ऐसे में इनके बीच की जो कनेक्टिविटी है ना वो खत्म हो रही है और इसीलिए एलिफेंट्स को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए एक मैप के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए यहाँ क्लियरली आपको दिखाई देगा कि ये हमारा पूरा वेस्टर्न घाट है, ठीक है। वेस्टर्न घाट में इधर आपको Nilgiri बायोस्फीयर रिजर्व दिखाई देगा और ये आपका साउथ वाला एरिया है। इसके बीच में पालघाट गैप आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, तो यहीं पर लोगों ने अपना आवास बना लिया है और यहाँ एग्रीकल्चर स्टार्ट कर दिया है। तो ढाल के सहारे यहाँ Nilgiri बायोस्फीयर रिजर्व में रहने वाले हाथी नीचे की तरफ मूवमेंट करते हैं। अक्सर उनका मूवमेंट नीचे की तरफ ही देखा जाता है, ढाल की तरफ, लेकिन यहाँ ह्यूमन हैबिटेशन की वजह से ये कनेक्टिविटी लॉस हो गई है और इसीलिए इन एलिफेंट्स को अपने ऑप्टिमल हैबिटाट को छोड़कर सब ऑप्टिमल हैबिटाट में रहना पड़ रहा है। सब ऑप्टिमल हैबिटाट का मतलब होता है ये पहाड़ी क्षेत्रों में रह रहे हैं, जबकि ये पहाड़ी क्षेत्रों में रहने के लिए नहीं होते हैं। ओके, तो ये आपका, अ, एशियन एलिफेंट के बारे में कुछ प्रॉब्लम्स हो गई। उसके बाद यहाँ Nilgiri बायोस्फीयर रिजर्व और इसके आसपास का जो प्रोटेक्टेड एरिया है वहाँ पर लार्जेस्ट रिमेनिंग पॉपुलेशन पाई जाती है जंगली हाथियों की, और इनकी संख्या लगभग 6000 है। ओके, तो ये एक फैक्ट है जो आप ध्यान रखेंगे प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। उसके बाद मैंने ये सारी बातें बताई दी हैं, ह्यूमन सेटलमेंट और क्रॉप की वजह से क्या प्रॉब्लम आ रही है, इनको सब, अ, ऑप्टिमल हैबिटाट में रहना पड़ रहा है। अच्छा, दो तीन और प्रॉब्लम आती हैं अगर हाथियों के बीच में कनेक्टिविटी ना हो पाए, या फिर आप यहाँ पर ऐसे भी समझ सकते हैं कि जो एलिफेंट कॉरिडोर्स इंडिया में बनाए जाते हैं उन एलिफेंट कॉरिडोर्स का क्या रेलिवेंस है, ठीक है। तो इसको इस चीज़ से समझिए, अगर दो एलिफेंट जो अलग-अलग प्रजाति के हैं उनके बीच में आपस में कांटेक्ट एस्टेब्लिश नहीं होगा तो यहाँ पर उनका जीन फ्लो रिड्यूस हो जाता है। जीन फ्लो रिड्यूस होने का मतलब है कि एक पॉपुलेशन के एलिफेंट के जीन दूसरी पॉपुलेशन के एलिफेंट में ट्रांसफ़र नहीं हो पाते। टीआरएफ मतलब ट्रांसफ़र नहीं हो पाते, इसी को कहते हैं जीन फ्लो का रिड्यूस होना। और जब यहाँ पर जीन फ्लो रिड्यूस होगा तो इससे इन हाथियों के बीच में इन ब्रीडिंग की समस्या बढ़ेगी। इन ब्रीडिंग मतलब एक ही प्रजाति के अंतर्गत ये ब्रीडिंग करेंगे, और जब एक ही प्रजाति आपस में ब्रीड करती है तो ऐसे में इनकी जेनेटिक डाइवर्सिटी को खतरा हो जाता है और इनमें डिजीज की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। और साथ में इनका फर्टिलिटी रेट भी कम हो जाएगा। इवन ये तो एनिमल्स हैं, आप क्रॉप्स की भी अगर बात करें तो क्रॉप्स में भी जब आप इन ब्रीड कराते हैं तो उसकी प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है। फॉर एग्जांपल आपने गेहूं उगाए, उसी गेहूं से प्राप्त दाने को आप फिर से उसी खेत में अगर लगाएंगे तो प्रोडक्टिविटी आपको कम दिखाई देगी। तो सेम इशूज है एनिमल्स के साथ भी, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ रही हैं, इसीलिए इनके एक्सटेंशन का खतरा भी लगातार बढ़ता जा रहा है। ओके, ऑलरेडी इंडेंजर्ड में है ये तो। नेक्स्ट चीज़, एक्सटेंशन रिस्क हो रहा है इनको। और सबसे आयरोनिकली चीज़ क्या है इंडिया में, मतलब विडंबना क्या है इंडिया में, वो ये है कि यहाँ जो माउंटेन एरियाज हैं वहीं पर हमने एलिफेंट रिजर्व बनाए हुए हैं, जो अगेन इनके लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं, ठीक है। चलिए अब कुछ बात कर लेते हैं Nilgiri बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। तो दो तीन बेसिक इंफॉर्मेशन। सबसे पहले ये जो Nilgiri बायोस्फीयर रिजर्व है वो भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व है जिसको 1986 में स्थापित किया गया था। कौन-कौन से स्टेट्स में आता है? तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका के अंतर्गत ये फैला हुआ है और ये एक बायो, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भी है। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट का मतलब होता है ये एक ऐसा रीजन है जहां पर ऐसी हाईएस्ट डेंसिटी पाई जाती है जो कि एंडेमिक स्पीसीज की हो। एंडेमिक स्पीसीज का मतलब है यहाँ की स्थानिक प्रजाति जो केवल यहीं पाई जाती हैं, तो उसकी हाईएस्ट डेंसिटी आपको Nilgiri बायोस्फीयर रिजर्व में देखने को मिलेगी। फोना की बात करें तो आपको यहाँ कौन-कौन से जानवर देखने को मिलते हैं? Nilgiri ताहर आपको देखने को मिलता है, उसके बाद लंगूर, उसके बाद slender iris, black buck, tiger, gaur, Indian elephant और मार्टिन आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। प्रोटेक्टेड एरियाज की बात करें तो यहाँ पर बहुत सारे प्रोटेक्टेड एरियाज हैं और प्रीलिम्स में यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा है। So this is very important again, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अभी मैप पर भी हम लोग देखेंगे तो यहाँ प्रोटेक्टेड एरिया में एक तो मुदुमलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उसके बाद Bandipur national park, Nagarhole national park, Mukurthi national park और साइलेंट वैली नेशनल पार्क यहाँ पर प्रेजेंट है। इसमें मैप पर आप देखिए, यहाँ पर आपको दिखाई देगा, देखिए Wayanad wildlife sanctuary, Bandipur national park and tiger reserve, उसके बाद Mukurthi national park, Silent Valley national park, Mudumalai wildlife sanctuary, ये सब यहाँ प्रोटेक्टेड एरियाज हैं। अब कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जहाँ से यूपीएससी में क्वेश्चंस बनते हैं वो हैं रिवर्स, कौन-कौन सी नदियां यहाँ से गुजरती हैं।
तो बहुत सारी कावेरी की ट्रिब्यूटरी और कुछ अलग रिवर का ओरिजिन और कैचमेंट एरिया आपको यहाँ पर दिखाई देगा, जैसे कि कावेरी की कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं भवानी, मोयार और काबिनी। इसके अलावा कुछ अन्य रिवर हैं जैसे चेलियार, पुनमपुझा, तो इनके सोर्स एंड कैचमेंट एरिया आपको इस पूरे रीजन में दिखाई देते हैं। ठीक है, तो ये मैप आप लोग अच्छे से एक बार देख लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा। आगे थोड़ी सी और बात कर लेते हैं एशियन एलिफेंट के बारे में। देखिए, एशियन एलिफेंट की बेसिकली तीन टोटल स्पीसीज होती हैं। एक तो हो गई इंडियन, जिसके बारे में अभी हमने डिस्कशन किया, एक सुमात्रा में पाए जाते हैं तो वो सुमात्रन हो गए, और एक श्रीलंका में पाए जाते हैं इसलिए श्रीलंकन। अब यदि इंडियन सब स्पीसीज की बात करें तो ये सबसे ज़्यादा रेंज में पाई जाने वाली स्पीसी है और जितने भी एलिफेंट्स बचे हैं उसमें ये सबसे ज़्यादा बड़ी रेंज में पाई जाती है। प्रोटेक्शन स्टेटस इसका इंडेंजर्ड है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत शेड्यूल वन में इसको रखा गया है और साइट्स के भी अपेंडिक्स वन में रखा गया है। तो ये आपकी इनफ इन्फॉर्मेशन है प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। ये टॉपिक आपका यहाँ डन होता है। मिलते हैं करंट अफेयर्स के न्यू लेक्चर में न्यू टॉपिक के साथ। Thank you so much.